Hello guys so most welcome our YouTube channel Rankers number one पर एक बार फिर से हम लोग आ चुके हैं jeecup_counselling 2024 में। आप लोग की जो काउंसलिंग स्टार्ट हो रही है ग्रुप ई वालों की काउंसलिंग आप लोग की जल्द ही यानी कि 22 तारीख से स्टार्ट हो रही है, जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट परेशान है, सर कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं? यस डियर, बिल्कुल परेशान होने की जरूरत है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जब ग्रुप ए की काउंसलिंग हो रही थी उनके डॉक्यूमेंट्स रेडी नहीं थे, जिनको उनको कॉलेज मिलने के बावजूद भी उन्हें कॉलेज छोड़ना पड़ गया था। इसलिए मैं दोस्तों सबसे पहले आपको डॉक्यूमेंट्स के बारे में बता दूंगा कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके काउंसलिंग टाइम लगने वाले हैं, जिससे आप लोग अभी भी प्रिपेयर कर सकते हैं। अभी भी छः से सात दिन का टाइम है, आप लोग आराम से आप लोग अपने डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर कर सकते हैं और काउंसलिंग में आराम से प्रतिभाग कर सकते हैं। वरना आपके डॉक्यूमेंट्स रेडी नहीं रहेंगे, बाद में ऐसा होगा कि आपको कॉलेज भी मिल गया, डॉक्यूमेंट की वजह से आपको बाद में एडमिशन भी ना मिला, तो क्या मतलब आपका एक साल सीधा सीधा बर्बाद चला जाएगा। तो मैं सारी जानकारी देने वाला हूँ, लास्ट में ये भी बताने वाला हूँ किन किन को गवर्नमेंट कॉलेज मिलने वाला है। ओके डियर स्टूडेंट, तो आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और हाँ, एक इंपॉर्टेंट न्यूज, जिन स्टूडेंट को बेस्ट से बेस्ट काउंसलिंग करानी है, चाहते हैं कि हमें गवर्नमेंट कॉलेज मिले, जैसे हमने ग्रुप ए वालों को हज़ार से प्लस स्टूडेंट को हमने गवर्नमेंट कॉलेज दिलाया है, एडेड कॉलेज दिलाया है, वैसे आप भी चाहते हैं कि आपको एक सरकारी एवं एडेड कॉलेज मिले, अच्छा से अच्छा कॉलेज मिले, तो आप लोग हमारे पास से बेस्ट से बेस्ट काउंसलिंग करा सकते हैं। लगातार पाँच साल का एक्सपीरियंस है, लगातार चार से पाँच साल से काउंसलिंग कराते चले आ रहे हैं और फुल एक्सपीरियंस है। कैसे क्या किया जाता है सारी जानकारी पता है, है ना, और हर साल एडमिशन करवाते चले आ रहे हैं, तो आपको भी करवाना है तो जाकर अपना नाम तुरंत नोट करा सकते हैं। ऑलरेडी हमारे पास दस से बारह स्टूडेंट आ चुके हैं, only and only hundred student ही लेने वाले हैं हम लोग। ज़्यादा स्टूडेंट लेंगे तो फिर काउंसलिंग सही से नहीं हो पाएगी। ओनली हंड्रेड स्टूडेंट लेने वाले हैं, जाकर अपना नाम नोट करा सकते हैं हमारे पास। Okay dear student, only and only two hundred रुपये फीस है, ठीक है, इतने में आपको हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट कॉलेज दिलाया जाएगा, परेशान मत होइए। ओके चलिए, अब यहाँ पर मैं बात करता हूँ सबसे पहले डॉक्यूमेंट्स की, कौन कौन से इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं। ओके, और कब लगेंगे ये भी चीज़ बता दूंगा। तो यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट पहले यहाँ पर पढ़ लीजिए, संस्था में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में भाग लेने वाले अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने हेतु निम्न प्रपत्रों की एक प्रति और मूल प्रमाण पत्रों के साथ संस्था में उपस्थित होना है। यानी कि एक एक फोटो कॉपी होनी चाहिए और जो डॉक्यूमेंट्स ले जा रहे हैं, जो डॉक्यूमेंट्स अभी बताऊंगा उनको मूल प्रमाण पत्र ओरिजिनल होने चाहिए सभी चीज़ें। ओके, तो यहाँ पर सबसे पहला जो डॉक्यूमेंट्स है वो आपका है प्रवेश पत्र। एडमिट कार्ड तो आपके पास होगा, नहीं होगा तो अभी भी jeecup की ऑफिशियल वेबसाइट पर उपस्थित है, जाकर अपना निकाल सकते हैं। Okay, seat allotment letter, seat allotment letter यानी कि जब आपको कॉलेज मिलेगा तब आपका सीट अलॉटमेंट वहां पर निकलेगा, तब निकल, निकालना पड़ेगा। ओके, तब निकाल लीजिएगा। ओके, तीसरा नंबर है आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन, अंक पत्र एवं प्रमाण पत्र साथ, हाई स्कूल हो, इंटर हो, मिनिमम जो आपकी क्वालिफिकेशन है वो लेकर जानी है। टेंथ एवं ट्वेल्थ दोनों की मार्कशीट। ओके, जो आईटीआई करके आ रहे हैं वो, वो आईटीआई वाले कहाँ D Pharma के फॉर्म भरे होंगे, है ना, तो आप ट्वेल्थ की मार्कशीट ले जाइएगा और टेंथ की। ओके, और फिर उसके बाद जाति प्रमाण पत्र, जिन स्टूडेंट का जाति है वो जाति प्रमाण पत्र, और जो जनरल कैटेगरी वाले हैं उनका जाति नहीं लगता, अगर वो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट लगवाए होंगे तब उनका ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट लगेगा। ओके, विद ऑनलाइन वेरिफिकेशन, देख लीजिए यहाँ पर क्या लिखा, ऑनलाइन वेरिफिकेशन भी निकलाना होता है इसका, ठीक है, जाति प्रमाण पत्र का, ठीक है, एंड निवास प्रमाण पत्र का ऑनलाइन वेरिफिकेशन भी निकलाना होता है, वो निकला लीजिएगा अपना, ठीक है डियर स्टूडेंट। चलिए उसके बाद छठवा, जो स्टूडेंट ये सबके लिए नहीं है, जो स्टूडेंट विकलांग हैं, फ्रीडम फाइटर हैं, ठीक है, फिजिकली हैंडीकैप है, उन स्टूडेंट के लिए ये प्रमाण पत्र लगने वाला है, आर नॉट और किसी स्टूडेंट के लिए नहीं लगना जरूरी नहीं है। ओके, फिर उसके बाद आधार कार्ड, आधार कार्ड जरूरी है, आधार कार्ड आपका होना ही होना चाहिए। और एक चीज़ देख लीजिएगा, आधार कार्ड में नेम वगैरह मार्कशीट से मैच होनी चाहिए, क्योंकि पिछले बार डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में ऐसे ही बहुत सारे स्टूडेंट का एडमिशन cancel कर दिया गया है। तो मैं ये नहीं चाहता कि आप लोग ये गलती करें। अभी भी अगर आपके पास गलती है तो अभी भी आपके पास छः से सात दिन का टाइम है, है ना। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में अभी भी आठ से नौ दिन का टाइम है, जाकर अपना सुधरा सकते हैं, करेक्शन करवा सकते हैं, वरना इसकी वजह से एडमिशन नहीं होगा, मैं गारंटी के साथ बात कर रहा हूँ। ओके, तो इतने ही डॉक्यूमेंट्स आपके लगने वाले हैं। ये आपके देखो, आपके डॉक्यूमेंट में जो काउंसलिंग टाइम डॉक्यूमेंट लगता है वो आपका एप्लीकेशन नंबर एंड पासवर्ड ही लगता है। देन उसके पश्चात एक दिन बाद दूसरे दिन, दूसरे दिन जैसे काउंसलिंग समाप्त होती है, रिजल्ट आता है, रिजल्ट के दूसरे दिन आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना पड़ता है। कहाँ जाना पड़ता है? डिस्ट्रिक्ट हेल्प सेंटर में, यानी जो आपके जिले के सरकारी पॉलिटेक्निक कॉलेज होते हैं, लिस्ट आएगी, है ना, उसमें आप लोग को जाना होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। फिर वहाँ ऑफलाइन जाकर करवाना होता, ऑनलाइन कोई प्रोसेस नहीं होता, पहले क्लियर कर दूं। ओके डियर स्टूडेंट, तो ये सभी चीज़ें अभी से आप लोग रेडी कर लीजिए, ठीक है, अभी से आप लोग रेडी कर लीजिए, बाद में हो ना हो कि आपके पास ये डॉक्यूमेंट्स नहीं थे, आपका एडमिशन रुक गया, है ना। बहुत मुश्किल से तो काउंसलिंग स्टार्ट हो रही है और आप लोग ये गलती करेंगे तो आप लोग बहुत ही उसमें पड़ जाएंगे, ठीक है डियर स्टूडेंट। तो बता दिया हूँ, ये डॉक्यूमेंट्स रेडी कर लीजिएगा। और जिन स्टूडेंट को काउंसलिंग कराना है, बेस्ट से बेस्ट लास्ट मौका बता रहा हूँ, जाकर अपना नाम नोट करा सकते हैं। बाद में ऐसा ना हो कि आप लोग को आप लोग को कोई भी सीट ना मिले, है ना, क्योंकि ये मैं नहीं चाहता कि आपको सीट ना मिले, क्योंकि लास्ट राउंड डियर रिस्क लेंगे तो फिर अपना देख लीजिएगा। ओके डियर स्टूडेंट, जाकर अपना नाम तुरंत नोट कराइए। ओके डियर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइज।